नमस्कार जोहार गुड मॉर्निंग दोस्तों आपको आज हम लोग जो है जो अभी मौसम चेंज हुआ है जो वरसात जो चल रहा था इतके बाद हम लोग देखिए सबरे सबरे फैमस यूपी भी एस गार्डेन में हम लोग है जो कि हाँ और गेनिक खेती के लिए विख्यात है और हम लोग जो भी परियोग करते हैं इसी गार्डेन में करते हैं हर तरह के जो खास करके कीचन एक तरह से कीचन गार्डेन के रूप में इसको हम लोग बिक्सित किये हुए हैं यहां आपको हर मौसम का चायवा रवी का हो खरीब का हो बरसात कालिन हो सरद कालिन हो हर मौसम के लिए कुछ ने कुछ यहां आपके किचन के सारी समान जो कीचन के समाने आपको मिलेगा तो उस गारडन में आज हम लोग है जब हम लोग लाल बंधा जो हम लोग बीज डाले थे और इसके बाद जो लगाए थे और देख रहे कि लाल बंधा अब कम्प्लीट हो चुका है और कई हम लोग इसको सब्सक्राइब के रूप में खाये हैं वो लाल बंधा जो गून है यह जो है उसे उसदिय गून फाइडरेट फाइबर गरे जितने चीजे हैं वो सारे चीज में पाया जाता है और साथ ही इसका अभी हम विस्तार से बताएंगे कि लाल बंधा हमारे शरीर के लिए बहुत ही रामबान है और इसमें हर तरक आप विटामिन बी विटामिन ई और और यह देखिए लाल बंध यह अच्छा तरीके से राल बंधा हुआ है और छोटा है क्योंकि यह हम लोग और गेनिक टाइप से किये इसमें कोई पुर्णरक या रसायन का प्रयोग ने किया गया है आप यह देख रहे हैं और इसमें जो है कि बहुत सारा आपको जाकर के आयर्वेरिंग गूर्ट से भ कहीं अमीरका इम्रोप चीन और भारत में इन देशों में यह लाल बंधा पाइंटा है और लाल बंधा एक पेशोन दीए द्लग दियें लेखे आप हम चाटा कर रहे थे तमाम लोगों को जानकाई देश ते कि लाल तार लाक पंधा को भी उचको करते लाल बंधा और महादेशों में पाया जाता है तो हम इसका विश्चेश तोर पर इसे हमारे शरीर के लिए और मानुर के लिए जो फाइदा है कि इसमें जो है कई तरह के पौसक तप्टों से भरपूर है और इसमें सबसे बारी खासियत क्या है यह बलाल कि यह कैंसर रोधी है एक नमबर कैंसर का रोगता है इसमें जो है कि एंथोस साइनीन और इडॉल पाया जाता है केमिकल जो कैंसर के रोगी को रोकता है उसके विशानू को डेपलबने होने देता है और इस चलती इसमें जो है मनुस के लिए कैंसर रोधी है मनुस के लिए रामबान है साथ इसमें कम मात्रा में कैलोरी पाया जाता है कम से कम मात्रा में इसमें कैलोरी प्राप्त होता है लाल बंधा में साथ ही यह फाइबर देख रहे हैं कि बहुत ही फाइबर युक्त होता जो कि आपके पाचन किरिया को सुधीर करता है फैट ओगरे नहीं जमने देता है और पेड किरिया रखता है गेस ओगरे प्रोबलम कम जोगरे प्रोबलम को दूर करता है फाइबर यूख चीजें खाने से और इसमें जो है कि बिटामीन से भरपूर है विटामीन से भरपूर पाया जाता है इसमें जो है कि विटामीन ये विटामीन के विटामीन ई विटामीन जाकर के पाया जाता है इसमें साथ ही यह आप देख रहे हैं खनीज लवन से भरपूर पाया जाता है खनीज लवन इसमें पाया जाता है जिसमें आईरन विक्की मात्रा भी कम पाया जाता है तो इसलिए आप देख रहे हैं और यह सही बड़ी बात है कि हमारे सरीर में किसी प्रकारकादी रोग होता है यह लों ता बिक्षीद करता है हमारे सरीण में जिसके की बहुत तरकी बिमारीं को ये हमारे सरीर डेपलम ने होने देता है यह जो और इसमें बड़ी लाल बंधा मैं लाल पत्त को भी महें की या रोग पर ती होता है उनको यह कंट्रोल करता है और उसके भाइरस को यह हमारे सरी में एनर्जी टिक लाता है इनर्जी बुष्ट करता है तो इसलिए यह हमारे सरी में भाइरस जिसे की खासी, सर्दी इस सब जो simple सारी जो बिमारियां होता है तो इस तरफ लाल बंदा से इन सारी बिमारियों का या रामबान उपाय है लाल बंदा इसलिए लाल बंदा का आत मारकेर भेलु जो है कि करीब 100-500 रूपया केजी तक विक्टा और किसान इसको डेवलप करेगा किसान इसमें बहुत जादे जाकर के जाकर के उसे आमदनी का स्रोत बना सकता है इसलिए लाल भंदा हमारे जिवोन में एक तरह से राम बान है